भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान बिशन सिंह बेदी ने सोमवार को कहा कि महेंद्र सिंह धोनी भारतीय टीम के आधे कप्तान हैं। उन्होंने कहा कि उनकी गैर मौजूदगी में कप्तान virat kohli ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चौथे वनडे में असहज नजर आ रहे थे। पूर्व कप्तान धोनी को अंतिम दो वनडे के लिए आराम दिया गया है। चौथे मैच में भारत की हार के बाद सीरीज अब दो दो से बराबर है और बुधवार को निर्णायक मैच खेला जाएगा। पूर्व स्पिनर बेदी ने न्यूज एजेंसी पीटीआई से कहा कि मैं टिप्पणी करने वाला कौन होता हूं, लेकिन हम सभी हैरान थे कि धोनी को आराम क्यों दिया गया है और कल विकेट के पीछे बल्लेबाजी और फील्डिंग में उनकी कमी खली। बेदी ने कहा कि वो एक तरह से आधा कप्तान है। उन्होंने कहा कि धोनी अब युवा नहीं होने जा रहा है और वह पहले जैसा फुर्तीला भी नहीं है, लेकिन टीम को उनकी जरूरत है। पूर्व क्रिकेटर ने कहा कि धोनी की मौजूदगी से टीम शांत भाव से खेलती है, कप्तान को भी उनकी जरूरत महसूस होती है और उनके बिना वह असहज हो जाते हैं। बेदी ने इसके साथ ही कहा कि भारतीय टीम को विश्व कप से पहले वनडे टीम में प्रयोग नहीं करने चाहिए थे। पूर्व क्रिकेटर बेदी ने विश्व कप से पहले आईपीएल को भी समस्या बताया है। उन्होंने कहा कि मैं निजी तौर पर चाहता हूं कि वे वर्तमान में जिए। विश्व कप में अब भी ढाई महीने का वक्त है, केवल अपना खेल खेलो। विश्व कप के लिए हम पिछले डेढ़ साल से प्रयोग कर रहे हैं और मैं इससे कतई खुश नहीं हूं। बेदी ने इसके साथ ही कहा कि 23 मार्च से शुरू होने वाली आईपीएल विश्व कप से पहले टीम के लिए गंभीर समस्या पैदा कर सकती है। उन्होंने कहा कि आईपीएल के दौरान खिलाड़ी चोटिल हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि आप ऐसी उम्मीद नहीं कर सकते हैं कि खिलाड़ी फ्रेंचाइजी की तरफ से खेलते हुए अपना सौ फीसदी ना दें। बता दें कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के आखिरी दो मैचों के लिए धोनी को आराम देने का फैसला किया गया था। उनकी गैर मौजूदगी में विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत को कीपिंग का मौका दिया गया। ऑस्ट्रेलिया को तीन सौ अट्ठावन रनों का लक्ष्य देने के बाद भी भारत को चार विकेटों से हार का सामना करना पड़ा था।